Corona virus की दूसरी लहर के बीच मरीजों के कुछ नए और बेहद अनोखे लक्षण देखे जा रहे हैं। सभी एज ग्रुप के लोगों पर इस हार्डली इन्फेक्शियस वायरस का समान खतरा है। वायरस का ये नया स्ट्रेन अपने साथ विभिन्न प्रकार के लक्षण लेकर आया है। पहले लोगों को बुखार, खांसी, जुकाम, नाक बहना, सांस में तकलीफ, बदन दर्द और loss of taste and smell से जुड़ी समस्या थी, लेकिन इस बार कुछ नए लक्षण सामने आए हैं। Xerostomia. National Institute of Health की रिपोर्ट के मुताबिक कोरोना वायरस के मरीजों में इस बार एक ओरल symptoms देखा जा रहा है। डॉक्टर इसे जीरोस्टोमिया, ड्राई माउथ कह रहे हैं, जिसमें मुंह के अंदर का सैलिवरी ग्लैंड काम करना बंद कर देता है और इंसान का मुंह सूखने लगता है। ऐसा तब होता है जब वायरस किसी इंसान की ओरल लाइनिंग और मसल फाइबर पर अटैक करता है। कोविड टंग। कोविड टंग भी एक नया और हैरान कर देने वाला लक्षण है। इसमें इंसान की जीभ का रंग सफेद पड़ने लगता है, जुबान के ऊपर हल्के हल्के धब्बे पड़ने लगते हैं, मुंह के अंदर लार बनना बंद हो जाती है, जो उसे हानिकारक बैक्टीरिया से बचाने का काम करती है। चबाने थूकने में दिक्कत। ये लक्षण दिखने पर इंसान को चबाने और थूकने में बड़ी दिक्कत होती है। ये जुबान की सेंसेशन को भी प्रभावित करता है। मुंह में अल्सर के कारण लगातार चबाने से मांसपेशियों में दर्द की शिकायत भी हो सकती है। पिंक आई। कोरोना के नए स्ट्रेन में आंखों से जुड़ा हुआ ये नया लक्षण सामने आया है। चीन में हुई एक हालिया स्टडी के मुताबिक कोविड नाइनटीन से संक्रमित मरीजों की आंखों में हल्का लालपन देखा गया है। आंखों में हल्की सूजन और लगातार पानी बहने की समस्या भी हो रही है। कान की समस्या। नए लक्षणों में कान की जुड़ी दिक्कत भी देखने को मिल रही है। कई मरीजों ने कम सुनाई देने या कानों में दबाव महसूस होने की बात कबूली है। कुछ मरीजों ने कान में दर्द की शिकायत भी की है। सी डी सी के मुताबिक कोई भी असामान्य लक्षण दिखने पर तुरंत उसकी जांच कराएं। डाइजेस्टिव सिस्टम, जिसमें गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल जी आई समेत लिवर, पैंक्रियाज और गॉल ब्लैडर भी शामिल है, इनका ज्यादा ख्याल रखने की जरूरत है। कोविड जी आई के फंक्शन को प्रभावित कर सकता है, जिसका काम शरीर से इलेक्ट्रोलाइटिस और फ्लूइड को एब्जॉर्ब करना है। इसके अलावा कोविड नाइनटीन के लॉन्ग टर्म्स लक्षणों में कई तरह की दिक्कतें देखने को मिली है। कमजोरी, ब्रेन फॉग, चक्कर आना, कपकपी, अनिद्रा, डिप्रेशन, एंजाइटी, जोड़ों में दर्द और सीने में जकड़न जैसी शिकायतें सामने आ रही हैं। कैसे रखें अपना ख्याल? कोरोना वायरस के घातक स्ट्रेन से बचने के लिए मुंह पर अच्छी तरह मास्क पहनें, हाथों को अच्छी तरह सैनिटाइज करें या साबुन से धोएं, भीड़ में जाने से बचें। हेल्थ अथॉरिटीज द्वारा जारी की जा रही गाइडलाइंस का सख्ती से पालन करें।
इस खबर के बारे में अपने विचार नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही कोरोना और कोरोना वैक्सीन से जुड़ी हर खबर सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें।